हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब अच्छे से हो गए। आप सबको भगवान बहुत खुश रखे। आज के वीडियो में बात करेंगे उषा के इस Fan heater के बारे में। उषा के इस Fan heater की review video और अनबॉक्सिंग वीडियो मैं ऑलरेडी चैनल के ऊपर डाल चुका हूं, आप जाकर के देख सकते हैं, या फिर मैं आपको यहां कहीं लिंक दे दूंगा, आप चेक कर सकते हैं क्या क्या फीचर्स होते हैं इसमें। सारी चीज़ें मैंने उसके अंदर बता रखी हैं, इंक्लूडिंग रेट या फिर प्राइस भी। लेकिन इस वीडियो के अंदर आज मैं क्या बताने वाला हूं, एक्चुअली दोस्तों जो वीडियो मैंने पहले बनाई थी उनके ऊपर कुछ कॉमन कमेंट्स आए, आप लोगों के दिमाग में कंफ्यूजन है इसके मॉडल नंबर को लेकर के, क्योंकि ये सेम हीटर जो उषा का हीटर है इसके दो मॉडल नंबर मार्केट में चलते हैं और फिर समझ नहीं आता कि कौन से मॉडल नंबर वाला हमें लेना चाहिए। तो यही मैं आपको बताने जा रहा हूं इस वीडियो के अंदर, ताकि अगर आपके दिमाग में भी ऐसी कोई कंफ्यूजन है या फिर आप उषा का ये Fan heater लेना चाहते हैं और कंफ्यूज हैं कि कौन सा मॉडल नंबर वाला लेना है और या फिर कौन से मॉडल नंबर वाला बढ़िया होता है, तो ये वीडियो आपके लिए है। छोटा सा वीडियो है। एक और बात यहाँ पर मैं आपको क्लियर कर दूं सबसे पहले कि उषा का जो ये Fan heater है, ये जो कलर कॉम्बिनेशन है इवन की, ऐसे में आपको बाकी ब्रांड्स में भी मिल जाएंगे, तो उस चीज़ से भी आप कंफ्यूज ना करें। अगर आपको उषा का लेना है तो आप उषा का लीजिए, किसी और ब्रांड का लेना है तो किसी और ब्रांड का लीजिए। लुक और जो फीचर्स होते हैं या फिर परफॉर्मेंस वाइज भी सब आपको लगभग एक जैसा ही मिलने वाला है। लेकिन अगर मैं बात करूँ उषा की, तो उषा के जो Fan हीटर्स होते हैं, पर्टिकुलरली अगर मैं इसकी बात करूं, मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में भी बताया था कि कुछ लोग ऐसे हैं जो 18-18 साल से इस Fan heater को यूज़ कर रहे हैं विदाउट एनी प्रॉब्लम। तो ये क्वालिटी वाइज बहुत अच्छी चीज़ है। अब बात करते हैं इसके मॉडल नंबर की। तो दोस्तों मॉडल नंबर की अगर बात करें तो मॉडल नंबर आप देखोगे कि इसका जो बॉक्स होता है इसके ऊपर लिखा होता है HC812T और ये कई जगह पर लिखा होता है। ये मैं आपको यहाँ पर भी लिखा हुआ दिखाता हूँ और ये इस तरफ भी लिखा होता है। तो बेसिकली बॉक्स के ऊपर जो मॉडल नंबर लिखा होता है वो होता है HC812T। इसका मतलब होता है हीट कन्वेक्टर, और ये जो मॉडल नंबर है इसका ये 812T है। अब कंफ्यूजन यहाँ पर है कि जब इसके अंदर से ये हीटर निकलता है तो हीटर के ऊपर लिखा होता है FH812T। तो यहाँ पर कंफ्यूजन हो जाती है कि बॉक्स के ऊपर लिखा हुआ है HC और हीटर के ऊपर लिखा हुआ है FH। तो अब एक्चुअल में मॉडल नंबर है क्या? दोस्तों मॉडल नंबर दोनों ही एक ही चीज़ है, ये सिर्फ इसको डिफ्रेंशिएट किया गया है। HC का मतलब होता है हीट कन्वेक्टर और FH का मतलब होता है Fan heater.
बाकी मॉडल नंबर सेम है। जब भी आपको लेना है तो आप 812T देख के लीजिए, FH या फिर HC से कंफ्यूज मत कीजिए। बेशक आप HC लीजिए, FH लीजिए, आपको जो फ़ैन हीटर है वो यही मिलेगा। नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा इसी फ़ैन हीटर के साथ इसकी पावर कंजम्पशन को नापेंगे, लाइव देखेंगे कि ये जो इसके डायल बटन्स हैं, ये कंपनी वाले कहते हैं कि ये 1000 वाट पे भी चलता है और 2000 वाट पे भी चलता है और फ़ैन मोड पे भी चलता है। तो हम देखेंगे कि फ़ैन मोड पे ये कितनी बिजली खाता है, 1000 वाट पे कितनी बिजली खाता है, 2000 वाट पे कितनी बिजली खाता है, या 1000 वाट से ज़्यादा खाता है या कम खाता है। तो ये सारी चीज़ें हम चेक करेंगे। बहुत जल्दी मैं वीडियो अपलोड करने वाला हूँ इस चीज़ के ऊपर। और पावर कंजम्पशन मेज़र करने के लिए मैंने एक टूल लिया है जिसकी मदद से हम ये सब कुछ लाइव करके देखेंगे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए गॉड ब्लेस you friends.